Good morning dear students. We were studying the chapter The Lost Child. कल हम द लॉस्ट चाइल्ड चैप्टर पढ़ रहे थे। एक पार्ट हम इसका पढ़ चुके हैं। आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट पार्ट। देखिए क्या बताता है राइटर इस चैप्टर में। एक बच्चे की स्टोरी है। अभी तक हमने पढ़ा कि वो बच्चा मेले में गया हुआ है और मेले में जो जिसको जब चीज़ें दिखाई देती हैं तो वो उनके प्रति आकर्षित होता है। तो देखिए क्या होता है आगे। As they neared the village, जैसे ही वो गांव के पास पहुंचे जहां मेला लगा हुआ था, the child could see many other footpaths full of throngs converging to the whirlpool of the fair and felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering. जैसे उसने गांव में देखा कि वो फुटपाथ कैसे था, फुल ऑफ थ्रोंग्स। थ्रोंग्स क्या होता है? लोगों का झुंड, लोगों के झुंड से यानी भरा हुआ था, यानी वहाँ पर बहुत सारे लोग झुंड बनाकर खड़े थे। कन्वर्जिंग, कन्वर्जिंग होता है एक ही सेंटर में मिलना, to the whirlpool of the fair, यानी वो जितने भी फुटपाथ थे, वो रास्ते थे, वो कहाँ मिलते थे? एक whirlpool of the fair, मेले का एक वायरपुल लगाया था। वायरपुल क्या होता है? एक बहुत बड़ा घेरा, बहुत बड़ा घेरा या एक तालाब या कोई बैठने का स्थान मेले के अंदर जो बनाया जाता है उसको बोलते हैं वायरपुल। तो वो सारी, सारे जो रास्ते थे वो जाकर कहाँ मिलते थे? वायरपुल से। And felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering. और वो जिस संसार में वो एंटर कर रहा था वहाँ से वो रिपेल भी हो रहा था एंड फैस्किनेटेड भी हो रहा था, उनकी प्रति आकर्षित भी हो रहा था और प्रतिकर्षित भी। फैस्किनेटेड होता है आकर्षित होना और रिपेल्ड इसका अपोजिट हो जाएगा। अ स्वीट मीट, अब क्या था वहाँ पर? एक स्वीट मीट, मिठाई बेचने वाला, सेलर हाक्ड, वो चिल्ला, हाक्ड होता है चिल्लाकर सामान बेचना। वो क्या चिल्ला रहा था? Gulab jamun, rasgulla, barfi, jalebi. At the corner of the entrance and a crowd pressed round his counter. और वहाँ पर बहुत सारी क्राउड, क्राउड मीन्स भीड़ खड़ी थी। And the foot of an architecture of many coloured sweets. Architecture होता है एक नक्शा बना देना, जैसे जो मिठाई बेचने वाले होते हैं वो मिठाइयों की एक आर्किटेक्चर बना देते हैं, एक नक्शा बना देते हैं अपनी मिठाइयों को सजाने के लिए। ऑफ मैनी कलर स्वीट्स, बहुत सारी कलर की मिठाइयाँ, decorated with leaves of silver and gold, उनके ऊपर सिल्वर एंड गोल्ड के परत चढ़ाई हुई थी। देखा होगा आपने कि जैसे बर्फ़ी या रसगुल्लों के ऊपर सिल्वर एंड गोल्ड का लीव्स, यानी वो उसके ऊपर एक वक्र परत चढ़ाई हुई होती है। The child stared open eyed, उस बच्चे की जो आँखें खुली रह गई, and his mouth watered for the barfi, उसके मुँह में पानी आ गया, क्या देखकर, किसके लिए, बर्फ़ी के लिए। And that was his favourite sweet, क्योंकि वो उसकी फेवरेट स्वीट थी। I want that barfi, मुझे वो बर्फ़ी चाहिए। ही स्लोली मरमर्ड, मरमर्ड होता है बुदबुदाना, मन ही मन में बोलना, धीरे से बोला। But he half knew as he begged, क्योंकि वो जानता था, एज ही बेग्ड, अगर उसने प्रार्थना भी की, that his plea, plea होती है प्रार्थना, वुड not be heeded, वो स्वीकार नहीं की जाएगी। Because his parents would say he was greedy, क्योंकि इसके माता पिता कहेंगे कि तू लालची है। So without waiting for an answer he moved on, बिना कि, किसी उत्तर का इंतजार किए वह वहाँ से चल पड़ा। आगे जाकर अ फ्लावर सेलर हाक्ड, एक फूल बेचने वाला चिल्लाया, गारलैंड ऑफ गुलमोहर, गुलमोहर के फूलों का हार, गारलैंड होता है हार, a garland of gulmohar. The child seemed irresistibly drawn, irresistibly drawn, irresistibly होता है यानी कि बहुत ज़्यादा, ऐसा लगता था बच्चा उसकी तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित हुआ। He went towards the basket, उस बास्केट की टोकरी की तरफ गया, where the flowers lay heaped and half murmured, जहाँ पर वो फ्लावर्स रखे हुए थे, उनका ढेर लगाया हुआ था, और मन ही मन में बुदबुदाया, I want that garland, but he well knew, लेकिन वो अच्छे से जानता था, his parents would refuse to buy him those flowers because they would say that they were cheap. Cheap होता है सस्ता। कहता है अगर उसने ये फूल मांगे तो उसके माता पिता मना कर देंगे, क्या कहकर कि ये तो सस्ते हैं या घटिया हैं। So without waiting for an answer he moved on, बिना किसी आंसर का इंतजार किए वह फिर आगे चला। A man stood holding a pole with yellow, red, green and purple balloons flying from it. वहाँ पर एक आदमी खड़ा था जो एक पोल के ऊपर गुब्बारे लगाए हुए था डिफरेंट कलर्स के, जो कलर्स यहाँ पर दिए हुए हैं, yellow, red, green, purple. The child was simply carried away by the rainbow glory of their silken colours and he was filled with an overwhelming desire. अब उनको देखकर, यानी कि उन उन रेनबो ग्लोरी यानी उनकी सुंदरता देखकर, उनके सिल्कन कलर को देखकर उस बच्चे के अंदर क्या भर गया? ओवरहेलमिंग डिज़ायर। ओवरहेलमिंग होता है जिसके ऊपर काबू ना रहे ऐसी इच्छा, जिसके ऊपर काबू ना रहे ऐसी इच्छा, टू पोसेस देम ऑल, उन सभी को लेने की। But he well knew his parents would never buy him the balloons, लेकिन वो जानता था उसके माता पिता कभी उसको बैलून नहीं दिलाएंगे। Because they would say he was too old to play with such toys, क्योंकि वो ऐसे कहेंगे अब तू छोटा बच्चा नहीं रहा जो खि-, ऐसे खिलौनों के साथ खेले। So he walked on further, इसलिए फिर आगे चला। अ स्नेक चार्मर, आगे उसने देखा स्नेक चार्मर, स्नेक चार्मर होता है सपेरा। स्टूड प्लेइंग अ फ्लूट, वो बांसुरी बजा रहा था, बीन बजा रहा था। To a snake which coiled itself in a basket, और एक उसकी बास्केट में एक स्नेक कोइल्ड कुंडली लगाए हुए बैठा था। इट्स हेड रेज्ड, उसका सर आगे उठा हुआ था। In a graceful bend like the neck of a swan, और एक हंस की तरह अपनी गर्दन को मोड़े हुए था। While the music stole, swan होता है हंस, while the music stole into its invisible ears, जैसे ही म्यूजिक उसके कानों में पड़ता है, लेकिन कान कैसे उसके इनविजिबल, सांप के जो कान होते हैं वो अदृश्य होते हैं। Like the gentle rippling of an invisible waterfall, और वो फिर क्या करता, एक जेंटल रिपलिंग करता, उस आवाज़ में gentle rippling of an invisible waterfall. देखिए दोबारा देखते हैं इस लाइन को। While the music stole into its invisible ears, कि जब वो सपेरा बीन बजा रहा था तो वो उसके इनविजिबल ईयर्स में जो वो म्यूजिक है वो किसकी तरह जा रहा था, like the gentle rippling of an invisible waterfall, जैसे ही कि कोई अदृश्य झरने में मधुर मधुर झालें जा, लहरें जा रही हों। The child went, rippling होती है लहरें। The child went towards the snake charmer, अब वो बच्चा उस सपेरे के पास गया। बट नोइंग his parents, लेकिन वो जानता था, had forbidden him to hear such coarse music, coarse होता है घटिया, लेकिन उसको माता पिता ने मना किया हुआ था ऐसे घटिया म्यूजिक को ना सुनने के लिए। As the snake charmer played he proceeded farther, लेकिन जो सपेरा है वो बजाता रहा, लेकिन वो आगे निकल गया। There was a round about in full swing, round about क्या होता है, एक घुमावदार झूला। Men, women and children carried away in a whirling motion, Whirling motion, एक भंवर की तरह, यानी वहाँ पर जो राउंड अबाउट झूला लगा हुआ था बड़ी इन फुल स्विंग, बड़ी तेज़ चल रहा था और उसके अंदर आदमी, औरतें और बच्चे carried away in whirling motion, एक भंवर की तरह झूल रहे थे। Shrieked and cried with dizzy laughter, और चीखें मार रहे थे और चिल्ला रहे थे। विद डीजी लाफ्टर, डीजी होता है जैसे चक्कर आने वाली खुशी, जैसे झूले में बैठते हैं उससे चक्कर आते हैं, उस खुशी में वो पागल हो रहे थे। The child watched them intently, intensely, sorry intensely, intensely होता है बड़े ही ध्यान से, बच्चे ने उन्हें बड़े ही ध्यान से देखा। And then he made a bold request, और फिर हिम्मत करके अपने पिता से रिक्वेस्ट की, I want to go on a round about please father mother, कि माताजी पिताजी मैं उस झूले पर झूलना चाहता हूँ।